स्वागत है आपका India की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और मुकुल। और जो तीन मुद्दे हम आपके सामने लेकर आए हैं, फिर लौटा ट्रंप का युग, क्या भारत को चिंता करनी चाहिए? मुद्दा नंबर 2, चुनावों में प्रधानमंत्री मोदी, योगी और हेमंत के जहरीले बोल, चुनाव आयोग खामोश क्यों? और मुद्दा नंबर 3, विपक्ष का बयान या नारा जुड़ेंगे तो जीतेंगे, क्या ये बीजेपी के नारे की काट हो सकती है? मगर शुरुआत करना चाहेंगे डोनाल्ड ट्रंप के साथ। जी हां, डोनाल्ड ट्रंप ने इतिहास रच दिया है। 1992 में ऐसा एक अमेरिकी राष्ट्रपति ने किया था, ये उनकी वापसी है। मगर हम ये ना भूलें, ये वो शख्स है जिन पर यौन उत्पीड़न, 34 केस बिजनेस मामलों में घोटाले या घपले, फेलनीज, और इसके अलावा याद कीजिएगा जब 2020 में सत्ता में गई थी, कैपिटल हिल में किस तरह की हिंसा हुई थी, इन्होंने फैसले को मानने से इनकार कर दिया था। इस सब के बावजूद ये दोबारा सत्ता में आए हैं। भारत के लिए इसके क्या मायने हैं? क्योंकि हम सब जानते हैं कि औद्योगिक नीतियों को लेकर ट्रंप की क्या सोच है, वीजा नीति को लेकर ट्रंप को लेकर क्या सोच है, और यहां पर कुछ लोग जश्न मना रहे हैं, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना मानो ऐसा है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगी भाषा।
अभिसार, भारत में फील गुड बहुत जबरदस्त है और उसकी बहुत ठोस कारण है। उनको लग रहा है कि हिंदुओं को एक अंतर्राष्ट्रीय नेता मिल गया है, लेकिन इसके जो खतरे हैं वो हम सब जानते हैं। 2016 से लेकर 2020 के दौरान वहां रहने वाले भारतीयों और यहां से अमेरिका जाने वाले भारतीयों के लिए बहुत ही दुस्वप्न था ट्रंप का शासनकाल, और यह एक हॉन्टिंग मैसेज है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि जैसे मैंने कहा, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, ट्रंप की जो सोच है, चाहे वो वीजा नीति हो या उद्योग, क्योंकि ट्रंप ने हमेशा अमेरिका फर्स्ट पर जोर दिया है और वो भारत से हमेशा नाराज रहे हैं। ये कहते आए हैं कि भारत ने हमेशा अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसी को प्रोटेक्ट करके रखा है और इससे वो लगातार नाराज होते रहे हैं। ऐसे में अब देखना यह है कि अब उनके दोबारा वजूद में आने का भारत को क्या नुकसान या फायदा होता है। मुकुल, क्या इस मुद्दे पर आपका पंच?
हाँ, मेरा कहना यह है अभिसार कि भारत को चिंता क्यों करनी चाहिए, जबकि भारत में ट्रंप के ही जोड़ीदार मोदी जी का शासन है। नफरत के मामले में दोनों का एक सा रिकॉर्ड है, प्रवासियों के लिए दोनों की एक सी नीति है और ताकत के जरिए शांति स्थापित करने की दोनों की एक सी आइडियोलॉजी है। तो मुझे नहीं लगता कि मोदी जी के शासन में कोई चिंता करने की बात है।
भाषा, मुझे सबसे ज्यादा हास्यास्पद क्या लगा, यहां पर पूरा जो इनका एक प्रचार तंत्र है, जैसे ही ट्रंप जो हैं वो जीतते हैं तो यहां पर एक सोच चलने लगती है, प्रधानमंत्री मोदी से उनकी तुलना की जाने लगती है कि साहब जिस तरह से मोदी जी के खिलाफ एक पूरा सिस्टम काम करता है, वैसे ही बेचारे ट्रंप के खिलाफ पूरा एक सिस्टम काम करता है। मैं समझ नहीं पाता हूं भाषा, इस तरह से विक्टिम कार्ड खेलना, मतलब मोदी जी को आप घसीट कर ले आए ट्रंप की जीत पर, ये सोच बतला रहा है उस पूरे प्रचार तंत्र की जो उस मुद्दे पर प्रतिक्रिया दे रहा है।
अब कल्पना कीजिए अभिसार कि एक TV channel India Today group इतना उतावला हो जाता है कि वो नरेंद्र मोदी का जो पैरोडी अकाउंट है उसे ही ऑफिशियल अकाउंट समझ के स्टोरी ब्रेकिंग न्यूज कर देता है कि मोदी जी ने फोन किया और क्या क्या चीजें डिस्कस की, ये सब हो जाता है।
हम्म हम्म
तो दरअसल एक दिक्कत यह है कि समानता बहुत ज्यादा है। वहां से भी बोलते हैं मेरा गुड फ्रेंड, यहाँ से भी बोलते हैं मेरा गुड फ्रेंड, लेकिन अमेरिका अमेरिका है और भारत भारत है। लेकिन आप देखिए इस बार डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी जीत के लिए जिस तरह से हिंदू कार्ड खेला, उससे यहाँ के हिंदू ऐसे बल्ले बल्ले हो रहे थे कि उनको लग रहा था कि अरे ये बांग्लादेश नहीं, ये दुनिया भर के हिंदुओं के लिए एक सबसे बड़ा रक्षक हो गया है।
हम्म
तो डोनाल्ड ट्रंप की जीत पर यहाँ पर जश्न बहुत स्वाभाविक है क्योंकि बहुत सी समानताएं हैं और मोदी जी को लग रहा है कि अब वो बड़े आसानी से, हालांकि अंदर अंदर वे जानते हैं कि उनके लिए जो बाइडन का शासनकाल ज्यादा बेहतर था क्योंकि बहुत सी नीतियों पे वो बार्गेन करने की स्थिति में थे।
हम्म हम्म
रूस से भी रिश्ता था, अभी चीन से जिस तरह से मुलाकात हुई है, ट्रंप तो वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे।
हम्म
ट्रंप का तो ऑफिशियल स्टेटमेंट है कि चीन उनका दुश्मन नंबर 1 है। तो भारत के लिए आपने जो कहा कि नीतियां, जो प्रोटेक्शनिज्म है उसको लेकर वो 2016 से 2020 के बीच में भी हमने देखा था, भारत के लिए आर्थिक आधार पर बहुत दिक्कतें थीं और वे दिक्कतें दोबारा आएंगी क्योंकि इस बार एलन मस्क भी वहां पर है।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। मुकुल, मैं ये कह रहा हूं, मुझे आपत्ति उस तुलना पर है। अरे भाई, प्रधानमंत्री मोदी और ट्रंप में क्या तुलना? जस्ट because उन्होंने वहां हिंदुओं की बात कर दी, क्या तुलना है? और ट्रंप को हम कैसे सेलिब्रेट करें भाई? ये वो व्यक्ति है जिस पर यौन उत्पीड़न के आरोप है, हम वो रिकॉर्डिंग नहीं भूल सकते जिसमें ट्रंप ये कह रहे थे कि जब भी वो किसी लड़की को देखते हैं तो उसे किस करने का मन होता है, असॉल्ट करने का मन होता है। 34 केसेस ऑफ फेलनी। अब अमेरिका ने उन्हें वोट दे दिया तो इसका मतलब थोड़ा ना कि हर कोई उसे सेलिब्रेट करेगा।
नहीं
और हम सब जानते हैं मध्य पूर्व को लेकर भी उनकी क्या नीति है, तो कैसे सेलिब्रेट किया जाए इस शख्स को?
नहीं नहीं, सेलिब्रेट और तुलना की बात जहां तक अभिसार है, तुलना तो इसलिए भी की जा रही है क्योंकि नफरत के मामले में मैंने जैसे कहा दोनों का रिकॉर्ड एक सही है। वो वहां भी प्रवासियों को लेकर उनकी एक सी नीति है, नस्ल भेद जो है, नस्लवादी सोच जो है, जो पुरुषवादी सोच है महिलाओं के विरुद्ध, वो लगभग एक जैसी बीजेपी नेताओं और वो हिंदुत्ववादियों का जो पूरा है, तो वो उसी को देख रहे हैं कि भारत में मोदी और वहां ट्रंप।
लगभग एक से है, बिल्कुल।
और एक और चीज, एक तुलना बताऊं मैं आपको।
एंड ऑफ कोर्स मोदी जी ने उनके लिए वोट भी मांगा था।
कि हाँ, वो तो था ही, एक ऐतिहासिक था वो तो मामला। मोदी जी कहते हैं कि मोदी जी कहते हैं नॉन बायोलॉजिकल हूं, मुझे किसी मकसद के लिए उतारा गया है जमीन पर।
और फिर वो हार भी गए थे।
उधर ट्रंप ने भी यही कहा जब उन पे हमला हुआ और वो बच गए कि मुझे भगवान ने दूसरा जन्म दिया है कुछ करने के लिए। तो दोनों अपना भगवान से ऐसा रिश्ता जोड़ रहे हैं बहुत करीब का, और वो कुछ बदलाव के लिए आ रहे हैं। जबकि हमें जान लेना चाहिए कि अमेरिका के लिए वाकई में अमेरिका फर्स्ट है और उसकी विदेश नीति किसी मामले में कोई राष्ट्रपति बदल जाए वो नहीं बदलती और कड़ी ही हो सकती है। तो कोई अगर भारत को राहत मिलेगी या बाइडन के उसमें भी कोई बहुत राहत थी ऐसा नहीं है। पूरा मिडिल ईस्ट आप देख रहे हैं क्या हो रहा है वहां, बाइडन का शासन था। लोग कहते हैं कि बुरे और कम बुरे में चुनाव करना चाहिए, उन्होंने बुरे और ज्यादा बुरे में चुनाव कर लिया, तो मुझे इससे बहुत हैरत नहीं है।
मैं एक मध्य पूर्व की भी बात यहां पर आपसे भाषा करना चाहता हूं, क्योंकि देखिए हम नहीं भूल सकते हैं कि 2015 में ईरान के साथ एक न्यूक्लियर डील कायम होती है।
जी।
ट्रंप 2016 में राष्ट्रपति बनते हैं, उसे खत्म कर देते हैं। अभी कुछ ही दिनों पहले उन्होंने बेंजामिन नेतन्याहू को सलाह दी थी कि भाई तुम उनके परमाणु ठिकानों पर हमला करें।
जी।
तो मैं आपसे समझना चाहता हूं, क्योंकि देखिए भारत की तो हम चर्चा जारी रखेंगे, मगर मध्य पूर्व के लिए भी उनकी मौजूदगी अपने आप में चिंता पैदा कर रही है। हालांकि उन्होंने कल अपने जीत के बाद भाषण में कहा कि लोग मेरे बारे में कहते हैं कि मैं जंग जो है छेड़ना चाहता हूं, I am here to end all wars. तो क्या उससे उम्मीद की जाए या इनकी पहले की सोच से?
लेकिन हाँ, लेकिन देखिए आपने जो कहा है एंड ऑल वॉर्स, मैं युद्ध शुरू नहीं करता खत्म करवाता हूं, ये उनके एग्जैक्ट वर्ड्स हैं।
हम्म हम्म
और इसमें देखिए जो उन्होंने इजराइल के बारे में कहा, हमें नहीं भूलना चाहिए, इसी चुनाव प्रचार में उन्होंने बिल्कुल साफ इंडिकेशन दिया कि भाई नेतन्याहू को कायदे से गाजा पट्टी को एक पिकनिक स्पॉट में तब्दील कर देना चाहिए और साथ ही साथ वहां से पूरे फिलिस्तीनियों का सफाया कर देना चाहिए।
हम्म
और यह मैसेज बहुत क्लियर है जिस तरह से नेतन्याहू ने स्वागत किया। और आप देखिए इजराइल में जो पोस्टर लगता है वह पोस्टर क्या है कि मेक इजराइल ग्रेट अगेन, ऊपर ट्रंप है, नीचे नेतन्याहू है।
हम्म
और इससे इस बात पर 100% श्योर हमें हो जाना चाहिए कि आने वाले दिन और भीषण जेनोसाइड के हैं और कुछ नहीं चल रहा है, वहां कत्लेआम चल रहा है, जिसको खुद संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी कह रही है कि 25,000 बच्चे मार डाले गए हैं फिलिस्तीन में।
हम्म हम्म हम्म
और आप देखिए कि यहां पर वो कहते हैं कि सफाया हो जाना चाहिए, सिर्फ इतना ही नहीं, वो कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि इजराइल की राजधानी जेरूसलम हो जाए।
हम्म
ये बतौर वो तब कह रहे हैं जब वो राष्ट्रपति नहीं बने हैं, और सीधे सीधे कह रहे हैं कि मैं फुल सपोर्ट दूंगा। और दूसरे युद्ध के बारे में वह कहते हैं कि मैं फ्री में यूक्रेन को नहीं दूंगा।
हम्म
तो एक चीज दिखाई दे रही है कि एक युद्ध को वो दूसरे ढंग से समाप्त कर रहे हैं और यहां पर वो पूरे के पूरे सफाए, और ईरान उनका दुश्मन नंबर 2 है, जिसे उन्होंने इस चुनाव प्रचार में बार बार दोहराया कि ईरान को मैं सबक सिखाऊंगा।
हम्म हम्म। और ये चिंता, हाँ, और ये चिंताजनक इसलिए है क्योंकि हम जानते हैं ईरान और इसराइल के बीच तनाव जो है वो बहुत ज्यादा है।
उससे ऐसा लगता है कि एक बड़ी आशंका है कि
लौटते हैं दोबारा भारत की तरफ। मुकुल, यहां मैं आपसे जानना चाहता हूं, देखिए एक भारतीय का सपना भी होता है, कई भारतीयों का सपना होता है अमेरिका में जाके जो है नौकरी करें, वहां पर जाकर वो पढ़ाई करें। हम सब जानते हैं H-1B visa को लेकर ट्रंप की क्या सोच है। ऐसे में एक ऐसा व्यक्ति जो अमेरिका फर्स्ट की बात करता है और ये अमेरिका फर्स्ट भारत के व्यापारिक हितों के भी खिलाफ आता है, तो स्वाभाविक सी बात है उनकी मौजूदगी भारत के लिए चिंता की बात है।
नहीं, भारत के लिए चिंता की बात एक बेहतर स्तर पर तो है, लेकिन हम ये वीजा को लेकर क्यों ऐसी चिंता कर रहे हैं जब हमारे देश में ही अमृतकाल चल रहा है। मेरा कहना दूसरा है, जब प्रवासियों को लेकर हमने इतना हंगामा खड़ा कर दिया है, झारखंड में चुनाव का मुद्दा बना दिया है महत्वपूर्ण कि यही मुद्दा है घुसपैठिए घुसपैठिए, तो वहां अमेरिका में भी घुसपैठिए कितने पकड़े गए, और वो गुजरात इसमें सबसे अव्वल है जो पकड़े जा रहे हैं अवैध तौर पर घुसने में, वैध तौर पर तो घुसे हुए हैं ही अमेरिका में।
हम्म हम्म
तो जब हमारे देश में अमृतकाल चल रहा है, वहां पूरा अमेरिका में जब मोदी जी मोदी जी होता है तो उन सबको बुलाइए। मुझे नहीं लगता कि बाहर जाने की जरूरत है, अब भारत में ही स्वर्ग है और भारत में ही वो करना चाहिए।
लेकिन मुझे लग रहा है अभिसार कि ये एक बड़ा टसल पॉइंट बनेगा। दो वजहें हैं, क्योंकि पिछला ये जो चुनाव चल रहा था वहां पे जो कुछ परिचित हैं जिनसे मैंने बातचीत की, तो उनके ऊपर सबसे बड़ा जो एक इम्पैक्ट था, जो डर था ट्रंप के आने का, अगर आप नक्शा उठा के देखिए तो भारतीयों का एक अच्छा खासा हिस्सा, जिसमें दलित डायस्पोरा भी बहुत तगड़ा है, उन सब ने वोट नहीं दिया है ट्रंप को, है ना। तो ये एक जो डिटेल्स आए हैं, उनके दिमाग में है कि पिछली बार 2016 से लेकर 2020 उनके लिए इतना खौफनाक काल था, अनगिनत लोगों के ऊपर वीजा की जो मार थी वो थी, काम करने वाला जो एक पूरा का पूरा राइट मिलता है उस पर जिस तरह से कुठाराघात हुआ था, और साथ ही साथ जिस तरह का नस्लवाद बढ़ा था उस दौरान, जो हिंसा का पूरा दौर बढ़ा था, नौकरियों से जो छटनी थी, तो और अभी ये हम जितना भी हम और आप और मुकुल कह लें कि अमेरिका जाने की जरूरत क्या है, जैसा मुकुल ने कहा सबका ड्रीम लैंड अमेरिका है, और इसमें दो चीजें सबसे बड़ी साबित हुई हैं इन चुनाव में। वह ड्रीमलैंड ऐसा है जो भीषण रूप से एंटी वुमेन है, यानी वहां पर पितृसत्ता इतनी तगड़ी है, यहाँ इंदिरा गांधी हो सकती है, बगल में आप खालिदा जिया और शेख हसीना को देख सकते हैं, इधर बेनजीर भुट्टो को देख सकते हैं, लेकिन वहां पर जैसे ही महिला को खड़ा करते हैं, दोनों बार जो ट्रंप जीते हैं वो महिला को हरा के।
हम्म शेख हसीना हो सकती हैं, बेनजीर भुट्टो भी हुआ करते थे, वो महिला को हरा के।
तो ये जो ड्रीम लैंड है, इस ड्रीम लैंड की भी शैटरिंग बहुत तगड़ी हुई है। लेकिन भारतीयों के लिए मुश्किल है क्योंकि बड़ी संख्या में भारतीय वहां पर हैं और बहुत से लोगों के स्टूडेंट वीजा हैं। और भारत के लिए दूसरी दिक्कत है कनाडा।
आप ध्यान दीजिए कि कनाडा और अमेरिका के बीच जो इंटेलिजेंस शेयरिंग भारत के संदर्भ में है, वह भी एक दूसरा टसल पॉइंट हो सकता है।
अच्छा, इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है भारत की अर्थनीति पर, सकल घरेलू उत्पाद पर असर पड़ सकता है। वो कैसे कि भाई अमेरिका, जैसे मैंने कहा, वो खासतौर से ट्रंप भारत से नाराज हैं उसकी आयात नीति को लेकर कि भाई हमारा जो सामान जाता है उस पर आप टैरिफ लगाते हैं। ट्रंप का कहना है कि आप 20% ज्यादा मत लगाइए। तो ये भी एक टसल होने वाला है आने वाले दिनों में।
नहीं, टसल तो बहुत होगा, क्योंकि मैंने जितनी बातें कही मैं बता दूं कि वो व्यंग के रूप में ही कही है। वाकई में अगर आप स्थिति देखें तो उसमें वाकई में चिंता की बात है, चाहे वो वीज़ा का मसला है, चाहे ये टैरिफ का मसला है, तो इस उसमें भारत की मुश्किलें बढ़ेंगी। अभी कैसे वो, पर यहाँ जो है मुश्किलें बढ़ेंगी भारत में ही घरेलू उसमें मुश्किलों से ना ट्रंप को कोई मतलब है ना मोदी जी को मतलब है। यहाँ दूसरे ही मुद्दे होते हैं, बटेंगे तो कटेंगे, घुसपैठिए, नफरत का ये जहर है। यहाँ इन सब बातों पर चिंता या विचार करने की ना सरकार को फुर्सत है, ना मीडिया में कोई इसका डिस्कशन है, सिर्फ और सिर्फ जय जयकार है।
मैं यहां पर कोट करना चाहता हूं शशांक मट्टू को। उनका कहना है, भाषा, ट्रंप की नजर में भारत कारोबारी नियमों का बहुत ज्यादा उल्लंघन करता है। वो अमरीकी चीजों पर भारत का बहुत बड़ा टैरिफ लगाना पसंद नहीं करते। ट्रंप चाहते हैं कि उनके देश से आयात होने वाली चीजों पर 20% तक ही टैरिफ लगे।
जी
उसके आगे वो भी कहते हैं, कुछ अर्थशास्त्रियों का अनुमान है कि अगर ट्रंप की टैरिफ नियम लागू हुए तो 2028 तक भारत की जीडीपी में 0.1% की गिरावट आ सकती है, 0.1% की गिरावट आ सकती है। और भारत और अमेरिका के बीच में जो 200 अरब डॉलर का कारोबार होता है उस पर इसकी असर पड़ेगी और भारत को इसका काफी नुकसान पहुंचेगा। तो बहुत ही साइंटिफिकली ये खतरों का एक अंदेशा बना हुआ है।
जी हाँ, और पिछली बार भी हमने देखा था कि किस तरह से भारत और अमेरिका के बीच के जो रिश्ते हैं, वो एक मोटरसाइकिल का लंबा चौड़ा एग्जाम्पल हम सबके साथ हार्ले डेविडसन का हमारे सामने है।
हार्ले डेविडसन का, हाँ।
लेकिन उससे भी बड़ी बात है जिस तरह से यहाँ पर कृषि उत्पादों पर उनकी नजर है और वे नहीं चाहते कि भारत सरकार यहाँ के किसानों को मदद दे, सब्सिडी दे, क्योंकि उनका कहना है कि इसकी वजह से भारत में ये जो उत्पाद होते हैं ये सस्ते हो जाते हैं और अमेरिका अपने उत्पाद यहाँ पर कायदे से नहीं बेच पाता, जो बहुत पुराना WTO का टसल है भारत का। तो एक चीज तो यह भी देखनी होगी मोदी सरकार को कि फाइनली वो किस तरह से भारत के इंटरेस्ट को, क्योंकि देखिए फाइनली ट्रंप सबसे बड़ी पहचान है कि वो एक बिजनेसमैन है, एक उद्योगपति हैं, और उस उद्योगपति के साथ दुनिया का सबसे ताकतवर पर्सन, सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क है। एलन मस्क अपनी दूसरे ढंग की कब्जा वाली नीतियों के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने, आप याद कीजिए कि भारत में मोदी जी से मुलाकात कैंसिल कर दी थी क्योंकि उनको लग रहा था कि उनको जिस तरह की छूट मिलनी चाहिए थी अपने ईवी के लिए वो नहीं मिल रही थी। तो ये एक बड़ा पैमाने पर भारत के लिए व्यापार करना और भारत की कंपनियों का वहां व्यापार करने में बहुत मुश्किल पड़ने वाला।
इलॉन मस्क एक तरह से ट्रंप के अडानी है कहा जा सकता है, है?
<laughs>
ज्यादा बड़े हैं।
हाँ
अडानी जी तो मोदी जी के मंच पे नहीं जाके डांस करते हैं, ये डांस भी करते हैं।
हाँ।
और यहाँ पर जिसके लिए बात भी थी कि इन्होंने $1 मिलियन का स्कीम भी रखी थी, एक जुआ भी रखा था कि आप वोट दीजिए और हम इतना आपको पैसा देंगे।
चलिए अब हम रुख करना चाहेंगे अपने दूसरे अहम मुद्दे का। महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव चल रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने भाषण में क्या कहते हैं? प्रधानमंत्री कहते हैं कि आपकी बेटियों को घुसपैठियों को दे देंगे। घुसपैठियों को लेकर एक पूरा डॉग विसल, एक कम्युनल डॉग विसल, सांप्रदायिक तौर पर भड़काऊ बयान दिया जाते हैं। इसमें कौन कौन शामिल होता है? इसमें आपके योगी आदित्यनाथ, हेमंत बिस्व शर्मा, ये अरफान इरफान का राज हो जाएगा, हमें वोट दे दो। सारी हदें पार की जा रही हैं। चुनाव आयोग पूरी तरह से खामोश है। ये क्या यही राजनीति बीजेपी को करनी आती है? क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगे मुकुल।
नहीं, मुझे लगता है कि बीजेपी चुनाव नहीं लड़ती, युद्ध लड़ती है। और जिस तरह से मुझे झारखंड में उनका प्रचार चल रहा है, लग रहा है कि झारखंड कोई अलग देश है जहां मोदी जी का कोई दखल नहीं है। इसलिए मोदी जी और उनके सिपा सलारों ने एक नए तरह का राग छेड़ दिया है कि घुसपैठिया राग। और जैसे वहां केंद्र का कोई नीति नहीं होती है, जैसे सीमा की सुरक्षा झारखंड की जिम्मेदारी है, इस तरह से एक पूरा नजरिया बना दिया गया है और एक पूरा नफरत का प्रचार किया जा रहा है।
भाषा, क्या इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए अभिसार, ये बात सही है कि ये बीजेपी का ट्रम्प कार्ड है। नफरत के अलावा उसने 2024 में जो सबक सीखा है कि सिर्फ इसमें ही हम जीत सकते हैं, चुनावी जीत हमारी संभव होगी। और इसके पोस्टर बॉय अब बदलते जा रहे हैं। महाराष्ट्र और झारखंड दोनों जगह आप देखेंगे नए पोस्टर के बॉय के तौर पर योगी आदित्यनाथ आते हैं, जिनको आरएसएस का पूरा सपोर्ट है, हेमंत विश्व शर्मा है, और फिर आपको गृह मंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिखाई देते हैं। लेकिन उनका नारा बस एक है, बटेंगे तो कटेंगे, यानी एंटी मुस्लिम नरेशन पर ही उनको जीत हासिल करनी है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
यह कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का मानसिक दिवालियापन दिखाता है। हरियाणा में प्रधानमंत्री मोदी पूरी तरह से गायब रहे, 3 या 4 बमुश्किल रैलियां, वहां जीत मिल गई। अब प्रधानमंत्री वापसी कर रहे हैं दोनों राज्यों में, महाराष्ट्र और झारखंड, मगर वापसी कैसे कर रहे हैं? इस तरह के बयानात देके। मुख्यमंत्री आदित्यनाथ और हेमंत बिस्व शर्मा की रैलियों में उनका 90% भाषण देखिए, यही जहर उगलना। यानी कि राजनीति के नाम पर भाजपा सिर्फ ये परोस सकती है जो अपने आप में कितना शर्मनाक है। भाषा देखिए, जो प्रधानमंत्री कहते हैं बेटी रोटी माटी घुसपैठी को दे देंगे, मतलब क्या प्रधानमंत्री इस देश की जनता को मूर्ख समझते हैं? अरे वो घुसपैठी कहां से आए? 11 साल से बीएसएफ अर्धसैनिक बल किसके रिपोर्ट कर रहे थे सीमा पर?
और सबसे बड़ी मजेदार बात है कि झारखंड की तो सीमा भी जो है वो विदेश से नहीं मिलती है। तो इसका मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि आप ट्रकों में भर के वहां से लाए, क्योंकि असम से लाए क्या?
नहीं मिलती है।
हेमंत सोरेन ने सही जवाब पूछा है कि क्या असम से भेजे गए थे? और जिस तरह से ये दुष्प्रचार है ना, दरअसल देखिए पूरी कोशिश है कि जो बहुमत है, आदिवासी जो बहुमत है, उसको ये खौफजदा कर दिया जाए।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और बेटी जैसी चीज, आप सोचिए कि सेंटिमेंट को भी एक्सप्लॉइट करने की कोई सीमा नहीं है बीजेपी में।
हम्म
और इसमें जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री इतने निम्न स्तर पर जाकर एक खौफ पैदा कर रहे हैं कि भाई तुम्हारे इसको ले जाएंगे, वो ये भी नहीं जानते हैं कि झारखंड में बेटियां जो होती हैं, यानी आदिवासी लड़कियां हैं, उनको संपत्ति नहीं मिलती है।
हम्म हम्म
इसका मतलब है आप उससे शादी करके उसकी जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है उसे नहीं ले सकते, वहां सरना कोड लागू है।
हम्म
लेकिन सवाल है कि ये सब तो सच है ना, वो तो झूठ और झूठ और नफरत और नफरत पर जीतते हैं।
हम्म
लिहाजा खतरा बहुत है अभी सार, क्योंकि वो लगातार ये पैदा कर रहे हैं कि जिस तरह से कब्जा हो रहा है इसका काउंटर नरेशन अभी जमीन पर उस तेजी से नहीं हो पा रहा है।
हम्म उसकी हम चर्चा करेंगे। आप जानते हैं भाषा मुकुल, अक्सर मेरे कमेंट सेक्शन में और शायद आप लोगों के यूट्यूब कमेंट सेक्शन में भी लोग अक्सर कहते हैं, यार आप सिर्फ मोदी जी की आलोचना करते हो, राहुल की आलोचना नहीं करते हो। <laughs> अरे अगर राहुल नफरती बयान देगा हम कटघरे में रखेंगे ना उसको। प्रधानमंत्री है मेरे, फॉर गॉड सेक। वो प्रधानमंत्री कभी ये कहते हैं तुम्हारी भैंसियां दे देंगे घुसपैठियों को, कभी वो कहते हैं तुम्हारा मंगलसूत्र दे देंगे। क्या मैं गर्व करूं ऐसी सोच पर? क्या मैं गर्व करूं? अगर राहुल गांधी ऐसा कुछ नफरती बोलेंगे मुकुल, तो हम कटघरे में रखेंगे ना उनको। हमारे प्रधानमंत्री है फॉर गॉड सेक, ऐसा व्यक्ति जो दुनिया की धनी पार्टियों में से है, सारा प्रचार तंत्र आपके पास है, सारी एजेंसीज आपकी जेब में, फिर भी आपको जहर और नफरत का सहारे की पड़ती है जरूरत।
नहीं तो वो उनका आजमाया हुआ नुस्खा है। अब वो देख रहे हैं, और जब भी तो अमेरिका की जैसे जिक्र किया, वो देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी और राष्ट्रीय स्तर पर भी ये एक कारगर नुस्खा है।
हम्म
आप नफरत की बात करो, नफरत के बाद भी आपको जब जीत मिल रही है तो फिर और कोई काम करना क्या जरूरी है, और इससे ही जीत मिलेगी। तो जहां विपक्षियों का शासन है वो वहां इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं।
हम्म
जहां हरियाणा में इस तरह का नहीं हुआ क्योंकि वहां उनकी अपनी सरकार थी।
हम्म
तो वही मंगलसूत्र की बात, भैंस खोलने की बात, अब रोटी माटी बेटी इस सब से जोड़ दिया उन्होंने।
हम्म हम्म
तो मुझे अब हैरत होनी बंद हो गई दरअसल।
हम्म
अब कितना कहें, और चुनाव आयोग वो बिल्कुल खामोश रहता है।
नहीं, कोफ्त होती है, बिल्कुल कोफ्त होती है।
और राहुल की तुलना तो भाई, राहुल एक तो प्रधानमंत्री नहीं है हमारे, दूसरा वो ऐसे नफरती बयान नहीं दे रहे।
हम्म
अगर वो देते तो उनकी भी आलोचना होती है, उनकी भी नीतियों की आलोचना हुई है।
हम्म हम्म
मनमोहन सरकार में क्या मनमोहन सरकार की आलोचना नहीं हुई है? हुई है, तमाम हुई है। तो मेरा कहना यही है कि उन्हें ये लग रहा है कि यही एक नुस्खा है और ये उन्हें सक्सेस दिला रहा है।
अच्छा, हाँ,
अगर भारत की जनता इसे नकार दे तब शायद वो इस पर विचार करें।
अच्छा, भाषा देखिए, सबसे हास्यास्पद, अमित शाह पेट्रोपोल जाते हैं, वहां पर भाषण देते हैं कि हमें 2026 में सत्ता दिला दो, हम घुसपैठ बंद करा देंगे। आप जनता को <laughs> मूर्ख समझते हो?
अर्धसैनिक बल किससे रिपोर्ट करते हैं भाई? मतलब this is stranger than fiction, कल्पना से भी विचित्र है। एक देश का गृह मंत्री मंच पर खड़े होकर अपने देश की जनता को इस कदर नासमझ समझता है कि आप बरगला रहे हैं, आप भ्रमित कर रहे हैं।
देखिए, मुझे लगता है कि उनको इस बात पर भरोसा है कि हम अगर पूरी ताकत से, जैसे रावण के 10 मुंह बताए जाते हैं, हर मुंह से अलग अलग बोलता है, यहाँ पर भाजपा के जितने चेहरे हैं सब एक ही लैंग्वेज बोल रहे हैं। और आप देखिए कि सारे जो चेहरे हैं वो एक ही ढंग से झूठ को प्रोपोगेट कर रहे हैं। भाई ये तो झूठ है ना, आपने तो जनगणना भी नहीं कराई, आपने घुसपैठिए नहीं पकड़े, और अगर आपने नहीं पकड़े तो गृह मंत्री के तौर पर आपको इस्तीफा दे देना चाहिए था। वो सब कुछ नहीं हुआ। लेकिन एक झूठ बोल बोल कर आज की तारीख में अगर आप जमीन पर जाइए तो दो झूठ आपको ऐसे नीचे तक पहुंचे हुए मिलते हैं, जैसे आपको याद होगा कि थूक जिहाद जो चलाया था इन्होंने।
बिल्कुल बिल्कुल चला था।
आप देखिए कि आज की तारीख में रविशंकर हो या बाकी तमाम लोग हो, एक ही ढंग से झूठ बोल रहे हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक। और ये घुसपैठिए का खौफ इस कदर इन्होंने पैदा कर दिया है कि मैं संथाल के कुछ पत्रकारों से बात कर रही थी, वो कह रहे थे कि हर जगह 24 घंटे यही प्रचार चल रहा है कि घुसपैठिए घुसपैठिए घुसपैठिए, और हमें अपने ऊपर भरोसा नहीं हो, नहीं, और हमें नहीं सोचिए, वो कह रहे हैं कि हमें खुद भरोसा नहीं हो रहा, ग्राम सभाएं बैठकें कर रही हैं कि तुमने कोई घुसपैठिया देखा है क्या।
नहीं, और बांग्लादेशी घुसपैठिए, बांग्लादेशी घुसपैठिए, अरे भाई वो आए कैसे झारखंड में?
तो आप देखिए कि ये जो खौफ है ना, ये एक फर्जी ही खौफ सही, लेकिन इनके लिए लगता है कि यही कारगर है। और शायद हो सकता है कि झारखंड में अगर कोई चमत्कार हो, क्योंकि वहां पे ग्राम सभाओं ने बैठक करनी शुरू कर दी है ये बताने के लिए कि भाई हमारे इलाके में तो कोई घुसपैठिया नहीं है, हमारे इलाके में तो कोई घुसपैठिया नहीं है।
हाँ,
तो ये अगर इफेक्टिवली कर पाते हैं तो हो सकता है कि इसका कोई काट हो।
तो जिस खौफ का जिक्र यहाँ भाषा कर रही है वो खौफ आदिवासियों के स्तर पर, मगर व्यापक स्तर पर जाइए तो हिंदू खतरे में है। और मैं जो अक्सर कहते रहता हूं कि देखिए, ये सोच मध्य पूर्व में कट्टर मौलवियों की थी, इस्लाम खतरे में। जिस चीज से तुम सबसे ज्यादा नफरत करते थे, आज तुम वही हिंदुओं पर लागू कर रहे हो कि हिंदू खतरे में है। 11 साल से तुम सत्ता में हो मगर फिर भी हिंदू खतरे में है। यही महाराष्ट्र में इनका राग है और वही झारखंड में इनका राग है।
तो इससे अच्छा तो हम मनमोहन शासन में थे, जब ना हिंदू खतरे में था ना मुसलमान खतरे में था। तो ये अच्छा, एक मैं और चीज अभिसार बता दूं, ये एक तथ्य की बात, आंकड़े की बात, क्योंकि आंकड़ा 2024 का तो नहीं है मेरे पास। 2020 में इसी संबंध में लोकसभा में सवाल पूछा गया कि कितने बांग्लादेशी घुसपैठिए हमारी देश में हैं, तो उस समय के गृह राज्य मंत्री ने जवाब दिया कि 1,10,000 घुसपैठिया हमारे देश में हैं। और वो घुसपैठिया भी कैसे, वो कह रहे हैं कि वो वैध वीजा लेकर आए थे उनका वीजा खत्म हो गया, कोई नहीं गया, कोई किसी वजह से, ऐसा नहीं सीमा से ऐसे नहीं आए, सीमा पर कुछ कुछ हजार, कुछ हर साल 1,000 2,000 ऐसे पकड़े गए। 1,10,000 का जो आंकड़ा बताया, उसी समय बंगाल में जो उनके बीजेपी का अध्यक्ष थे, क्योंकि 21 में चुनाव होना था, उन्होंने कहा 2 करोड़ घुसपैठिया है और 1 करोड़ बांग्लादेशी घुसपैठिया बंगाल में है। तो इनका नरेशन हर चुनाव में बदलता रहता है। तो आप 1,10,000 में आप 2 लाख कर लीजिए, 2 लाख घुसपैठिया, वो भी वो जो वीजा से आए थे और काम के उसमें जुड़ गए। दूसरा एक तथ्य और बताऊं जो ये करोड़ों वो बताते हैं। दूसरा तथ्य ये है कि बांग्लादेश घुसपैठिया जब हम कहते हैं तो आपको याद रखना चाहिए कि बांग्लादेश से केवल मुसलमान ही नहीं आते, पर ये मुसलमानों के खिलाफ एक खतरा बता रहे हैं। बड़ी संख्या में हिंदू बांग्लादेशी भी आए हैं जिनके लिए सीएए का राग अलापा गया कि हम उन्हें नागरिकता देंगे बिना कागज के।
ठीक है।
तो ये जो हिंदू वो आए हैं तो एनआरसी में सबसे ज्यादा वही चपेट में आए। तो आप जो बता रहे थे मुसलमानों का खतरा, वो तो और भी कम है। हिंदू जो आए हुए हैं आप उन्हें नागरिकता देने की बात करते हैं, अब आप उन्हें घुसपैठिया करके निकालेंगे क्या?
अब और दूसरे आंकड़ों की हम यहां बात कर रहे हैं भाषा, तो देखिए प्रधानमंत्री ने बगैर नाम लिए लव जिहाद की भी बात कर दी है ना।
जी जी।
और आपका अपना गृह मंत्रालय क्या कहता है? जब केरल के एक सांसद ने पूछा था तो उन्होंने कहा था कि लव जिहाद जैसा कोई शब्द हम परिभाषित नहीं करते, नंबर एक।
कोई शब्द नहीं।
नंबर दो, ऐसे कोई आंकड़े ही नहीं है लव जिहाद के। तो आप आधिकारिक आंकड़ों पर बात कीजिए भाई। आप कोई अमित मालवीय के 2 रुपली जो ट्रोल्स होते हैं उससे आप जुदा हैं।
जी
आप हमारे सम्मानित प्रधानमंत्री हैं, आप अपने गृह मंत्रालय के आंकड़ों का सहारा लेकर बात कीजिए ना।
लेकिन देखिए दिक्कत यह है कि आंकड़े तो ये गलत कितने पेश करेंगे, संसद में पेश करने बहुत मुश्किल हैं। और दूसरी बड़ी बात मुझे लगता है संसद में इन्हें इसलिए भी सच बोलना पड़ता है क्योंकि जैसे ही ये कहेंगे कि घुसपैठिए ज्यादा आ गए, लव जिहाद हो गया, आदि इत्यादि हो गया, तब इनको यह भी बताना पड़ेगा कि दरअसल इनकी मशीनरी क्या कर रही थी। लेकिन मुझे लगता है कि आज की तारीख में आंकड़ों वाकड़ों की कोई जरूरत नहीं है अभिसार, दरअसल ये नफरत का इंजेक्शन है जो मल्टीप्लाई होता जाता है ऊपर से लेकर नीचे तक।
बिल्कुल। एक महान हस्ती ने कहा था ना जर्मनी में कि एक झूठ को 10 बार 100 बार बोल वो सच हो जाता है।
जी
ये वही सोच है।
जी, तो पूरा गोबल्स की थ्योरी है।
और भाषा, ये थ्योरी आज से नहीं है। यही मैंने देखा था। अगर आप आजाद भारत को जब आजादी मिल रही थी तो उस वक्त जो हिंदू महासभा आरएसएस की सोच थी वो वही सोच थी कि गांधी के बारे में झूठ बोलते रहो, झूठ बोलते रहो, झूठ बोलते रहो, और वही फिर एक पॉपुलर उसमें।
जी
और देखिए इसमें सबसे बड़े दुख की बात है कि एक आदिवासी बहुल राज्य झारखंड, और वहां जो आदिवासी अस्मिता है और वो जो एक खुलापन उस समाज में है, आप उसकी हत्या कर रहे हैं। You are killing the innocence of Jharkhand. और वहां के जो आदिवासी पूरे देश में काम करते हैं, जाते हैं, उनके डेवलपमेंट के लिए आपके पास एक शब्द नहीं है अभिसार।
आप यहां ये बताने जा रहे हैं, अरे आदिवासी बेटियों की चिंता तुम क्या करोगे, तुम तो मणिपुर में आदिवासी लड़की को जो लोग नंगा करके घुमा रहे थे उनको आज तक सजा नहीं दिला पाए हो, तो बेटी की बात करने नहीं, उसके बारे में मोदी जी एक शब्द नहीं बोल पाए, आज की तारीख तक नहीं बोल पाए कि जा, और ना मणिपुर जा पाए हैं।
राम रहीम को पैरोल पर रिहा करते हो। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो सवाल यह है कि इस समय ये जो झूठ बोलकर बांटने की कोशिश है, और खास तौर से ये टेस्ट केस है कि हम आदिवासियों को भी बांट के हिंदू सेक्शन में ला पाएंगे कि नहीं, ये एक बहुत खतरनाक खेल है और हमें नहीं भूलना चाहिए।
चलिए,
मणिपुर आज भी सुलग रहा है इसी नफरती एजेंडे के लिए।
और ये वो डबल इंजन की सरकार है और वही डबल इंजन की सरकार झारखंड में लाई जानी है और महाराष्ट्र तो खैर हम देख ही रहे हैं। अब हम रुख करते हैं तीसरे मुद्दे का, जो कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है इस दूसरे मुद्दे के साथ, क्योंकि देखिए हमने देखा भाजपा की नफरत, अब इसके जवाब में इंडिया गठबंधन क्या कर रहा है। अखिलेश कहते हैं जुड़ेंगे तो जीतेंगे। राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान की बात एक अरसे से कर रहे हैं, वो लगातार संविधान की बात कर रहे हैं, मगर क्या ये उनका ब्रह्मास्त्र या कारगर हथियार, कारगर जवाब साबित होगा? इसकी हम चर्चा करना चाहेंगे। क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगे मुकुल?
नहीं, समाज जोड़ने का नारा बेशक पॉजिटिव है, अच्छा है, लेकिन मैं ये देखना चाहता हूं कि इसके लिए जमीन पर कितना काम किया जा रहा है। सत्ता पक्ष तो नहीं कर रहा, लेकिन विपक्ष भी कितना इसे जमीन पर लेकर गया। अगर चुनाव की बात करें तो झारखंड में भी जो गठबंधन है वो बहुत मजबूत नहीं है और उसने अपने कुछ सहयोगियों को बिल्कुल दरकिनार कर दिया है। महाराष्ट्र में भी बागी नहीं संभल रहे हैं, तो पहले इसे जमीन पर उतारा जाए तब मुझे लगता है कि ये कुछ काम करेगा।
भाषा, क्या इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए, मेरा मानना है कि इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। मोहब्बत की बात तभी आप करेंगे जब आपको नफरत की काटनी हो। जोड़ने की बात आप तब करेंगे जब सामने वाला बांटने और काटने पर उतारू हो। और आज की तारीख में राजनीति में बांटना और काटना ही चल रहा है। सवाल यह है कि हमें देखना था अभी तक क्यों नहीं आपने पोस्टर बनाए, क्यों नहीं पोस्टरों की भरमार की, क्यों नहीं सोशल मीडिया पे इसे डाला। अगर प्रचार में नहीं उतरेगा, खाली आप मुंह से बोल देंगे, कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल देंगे, तो जोड़ने से मामला जुड़ेगा नहीं, क्योंकि बांटने वाली ताकतें और काटने वाली ताकतें बहुत सक्रिय हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
विपक्ष को समझना पड़ेगा कि बटेंगे तो कटेंगे, ये जो नारा है ना, ये कहने में अच्छा नहीं लगता, मगर एक लोक लुभावन नारा है। यह आपके अंदर असुरक्षा पैदा करता है और यह असुरक्षा भारतीय जनता पार्टी को राजनीतिक तौर पर बहुत फायदा पहुंचाती है। इसके जवाब में राहुल और अखिलेश जो भी कर रहे हैं उनके पास कोई विकल्प है भी नहीं, मगर जमीन पर राजनीति पर काम करना पड़ेगा और जब तक वो राजनीति मिलकर एकजुट होकर जवाब नहीं देगी उसका कोई फायदा नहीं है। अखिलेश ने जिस तरह से जुड़ेंगे तो जीतेंगे का नारा दिया, मगर मुझे ऐसा लग रहा है भाषा की एक रक्षात्मक मुद्रा में भी है। अब वो चाहते तो जो तमाम 9 जगहों पर उपचुनाव हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में, ये पोस्टर्स वहां लगाए जा सकते हैं, जिसका जिक्र आपने भी किया।
जी।
मैं सिर्फ यूपी की बात कर रहा हूं, मगर मुझे ऐसा लगता है कि विपक्ष में डर है कि अगर हम इस नारे को तरजीह देंगे तो बटेंगे तो कटेंगे वाला नारा जो है वो और ज्यादा मजबूत हो जाएगा।
लेकिन मुझे लगता है कि ये बात बिल्कुल गलत है। सवाल है वो अपने पोस्टर में, अपने नारों में आप देखिए कि कहीं से भी डिफेंसिव नहीं है। और अगर आपको मोहब्बत की दुकान जमीन पर खोलनी है तो मोहब्बत की दुकान का पोस्टर तो लगाना पड़ेगा ना। मैसेज आप कैसे देंगे, और ऊपर से नीचे तक आपको मैसेज देना है। उस मैसेजिंग में अगर आप डिफेंसिव खेल लेंगे, नफरत से डिफेंस होकर आप नहीं खेल सकते ना, मिसाले सनम हो जा।
ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना घर का ना घाट का।
हाँ, और इसमें खास तौर से उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश ही नहीं, मैं तो कह रही हूँ महाराष्ट्र और झारखंड, तीनों जगह की इनको रणनीति यही रखनी चाहिए थी कि आप बोलें कि भारत अब तक एक रहा है, और जो 240 पर इस बार रोका गया है बीजेपी को, उसकी वजह आप हम जानते हैं। ये जो मोहब्बत की दुकान खोलने वाली भारत जोड़ो यात्रा थी, उसने एक नरेशन सेट करने की कोशिश की थी। उस तरह का अगर आप नरेशन जमीन पर नहीं उतारेंगे और कहेंगे नहीं कि हम लड़ने वाले हैं, ये बांटने वाले हैं, ये काटने वाले हैं, सीधे सीधे आपको फाइट करना पड़ेगा। सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन हाथ में लेकर बात नहीं बनेगी इस बार।
मगर राहुल गांधी जो बार बार कह रहे हैं, कल भी देखिए जब उन्होंने अपनी 5 गारंटियों की घोषणा की महाराष्ट्र में, उस वक्त भी वो लगातार बोलते रहे। उन्होंने अंबेडकर का जिक्र किया जिनकी पृष्ठभूमि महाराष्ट्र की है। उन्होंने कहा कि देखिए हम अंबेडकर के संविधान की इज्जत करते हैं और ये न्याय की नींव है, और भाजपा और आरएसएस इस संविधान को ही खत्म कर देना चाहती है। राहुल की ये नीति क्या वो पॉलिटिकल रिटर्न्स दे पाएगी? आपको लगता है कि लोकसभा तक सीमित था, अब जो है कुछ आगे सोचना पड़ेगा, कुछ क्रिएटिव बनना पड़ेगा?
नहीं, संविधान का जो सवाल था वो तो लोगों तक नीचे तक पहुंचा और वो शायद अब भी काम करे, मुझे लगता है। पर मेरा जो कहना बार बार, आप भाषा कहने की उसका पोस्टर प्रचार, मुझे लगता है कि पोस्टर प्रचार से ज्यादा अपनी करनी में दिखाना था उन्हें। आपने हरियाणा में समाजवादी पार्टी, जो समाजवादी पार्टी ने नारा दिया अखिलेश ने, उन्हें ही आपने हरियाणा में कोई जगह नहीं दी।
अच्छा, मैं एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
जी जी,
आप जो जुड़ेंगे तो जीतेंगे की बात कर रहे हैं, हम कॉम्युनल या सांप्रदायिक मामलों में कर रहे हैं, आप जो कर रहे हैं राजनीतिक तौर पर जुड़ने की बात कर रहे
राजनीतिक, हाँ बिल्कुल, क्योंकि वो दिखेगा ना कि आप भी एक हैं, आप एक तरह से लड़ रहे हैं।
हैं। हाँ,
जब लड़ ही नहीं रहे, जो गठबंधन आपने बनाया इंडिया अलायंस, आपने महाराष्ट्र में भी समाजवादी पार्टी को कोई जगह नहीं दी है, तो आपने यूपी में कांग्रेस नहीं लड़ रही है, तो सब अपना अलग अलग वो कर रहे हैं। झारखंड में बिल्कुल जो लेफ्ट उनका एक बड़ा मजबूत था, जिसके लिए कहा जा रहा है, फडणवीस कह रहे हैं कि राहुल जी लेफ्टिस्ट हो गए हैं, उसी लेफ्ट को बिल्कुल जगह नहीं दी गई है झारखंड में। तो जब मिलकर नहीं लड़ रहे हैं आप, आपस में भी टसल है, तो लोगों को कैसा विश्वास होगा कि आप जनता को एकजुट कर रहे हैं? तो जैसे राहुल बोल देते हैं या अखिलेश बोल देते हैं, उनकी पार्टी के भीतर भी उनकी पार्टी इस स्तर पे काम करे, वो दिखे, वो दिखता नहीं है। वहां भी कई मुख्यमंत्री थे हरियाणा में, अभी महाराष्ट्र में भी कई मुख्यमंत्री हैं, उद्धव के यहाँ अलग हैं, एनसीपी में अलग है, और कांग्रेस में कई कई चेहरे हैं, कई कई चेहरे वो कह रहे हैं हम भी लड़ेंगे, वो अपने ही लोगों के खिलाफ लड़ रहे हैं। तो जब बटेंगे तो कटेंगे, तो वो कह रहे हैं इन्हें भी मानना चाहिए अगर कि ये बटेंगे, जुड़ेंगे, जीतेंगे, ये दोनों नारे एक ही हैं, बरक्स, एक दूसरे का काउंटर है। पर ये तभी वो होगा जब ये जमीन पे दिखेगा। वो तो बांट रहे हैं और वो कामयाब इसलिए होते जा रहे हैं।
आपको लगता है कि अखिलेश का नारा जुड़ेंगे तो जीतेंगे या फिर राहुल का मोहब्बत की दुकान, ये सब बेमानी है जब तक आप राजनीतिक तौर पर एक संवेदनशील खिलाड़ी हैं, आप संजीदा खिलाड़ी हैं, उसका आप परिचय नहीं दे रहे हैं, जिसका जिक्र मुकुल ने किया अभी।
देखिए, ये चैलेंज बहुत तगड़ा है और मुझे लगता है इसमें एक मैसेज जो उत्तर प्रदेश में दिया गया, जो कांग्रेस ने कहा कि ठीक है हम नहीं लड़ेंगे, और वहां समाजवादी पार्टी के बैनर के तले ही कांग्रेस के भी उम्मीदवार उतारे जाने या उसकी बातचीत जो सामने आई है अभी वो है। लेकिन जो महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में मुझे लगता है कि एक ब्रॉडर जो यूनिटी बनी है, फिलहाल तीन जो प्रोमिनेंट पार्टियां हैं वहां पे शरद पवार हो गए, उद्धव ठाकरे हो गए और कांग्रेस हो गई। और इसमें जो कोशिश होती है कि आप सीटों का बंटवारा कैसे करते हैं, फ्रेंडली फाइट कैसे करते हैं, उसमें झारखंड में खाली अगर आप भाकपा माले की जो कैंडिडेट्स की बात थी उसे छोड़ दें तो ब्रॉडर एक सहमति है। मेरा मानना है कि आपकी इंटरनल जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको मीडिया कैसे प्ले कर रहा है। एक तो बड़ी बात ये कि बीजेपी में जब सर पुटवल होता है तो खबरें नहीं आती हैं, लेकिन कल जिस तरह से घोषणा पत्र जारी हुआ और उसमें सारे दल एक साथ थे वो दिखाई दे रहा था। आज की तारीख में इनके लिए जरूरी यह है कि एक सेंट्रल स्लोगन जारी करें। जैसे आप कह रहे हैं कि मोहब्बत की दुकान इनकी है,
अच्छा, मैं भूल जाऊं उससे पहले आपने जो जिक्र किया, इन्होंने जो 5 गारंटियां जारी की, अरे आप कौन से दिन जारी कर रहे हो? जिस दिन अमेरिकी राष्ट्रपति चुनावों के नतीजे हैं? ये कौन सोचता है इनके यहां?
तो मुझे ये
आप कायदे से आज आपको वो बैठक बुलानी थी जिसमें एक मंच पर राहुल, उद्धव, शरद पवार थे। आपने कब किया? उस वक्त जब मीडिया ने उसको कवर भी नहीं किया,
हाँ बिल्कुल अंदर के पेज में गया, मतलब अगर अखबारों की बात करें और टीवी चैनल्स ने तो बिल्कुल भी डिस्कस नहीं किया, जबकि बहुत इंपॉर्टेंट था कि राहुल गांधी दीक्षा भूमि गए नागपुर में, क्योंकि नागपुर इसलिए चुना गया था क्योंकि वहीं से दरअसल लड़ाई महाराष्ट्र की है।
बिल्कुल भी नहीं कवर किया।
वहां पे आरएसएस ने अपने जीने मरने का पूरा का पूरा केंद्र बना दिया है इन चुनाव को कि उसे हर हाल में जीतना है। 2025 में उसके 100 साल पूरे हो रहे हैं, इसीलिए इन्होंने नागपुर ढूंढा दीक्षा भूमि की। अंबेडकर ने जो फाइट दी थी वो फाइट। लेकिन आप देखिए कि मीडिया में आपकी प्रेजेंस नहीं है, आपके पास वो सोचने वाले लोग नहीं है कि भाई कैसे आप प्रचार करेंगे।
ठीक है,
और सीधी सीधी बात है कि इस नारे को अगर आप पॉपुलर इंटरनलाइज नहीं करते, अपने अंदर जो मुकुल कह रहे हैं आत्मसात करना, और दूसरा लोगों तक भी पहुंचाना कि हाँ इसकी काट है।
ठीक है।
मोहब्बत की दुकान का प्रचार हुआ था अभी सर, तभी एक मोहब्बत की दुकान चली थी।
मगर लोगों तक पहुंचे भी तो लोग तो ये मान के चल रहे हैं ना कि मैं खतरे में हूं, मैं खतरे में हूं, और अगर मैंने बीजेपी को वोट नहीं दिया तो मुगलों का राज आ जाएगा। ये सब लोगों के जहन में, लोग बहुत गंभीरता से बात करते हैं, तो संदेश तो बहुत दूर की बात है। बहुत बहुत शुक्रिया मुकुल और भाषा आपका। India की बात में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।